Basically chapter three is all about searching, कि आप किस तरीके से अपनी डिजायर्ड गोल स्टेट को सर्च करते हैं। जैसे हमने टिक टैक टो की बात की थी, टिक टैक टो के अंदर आपके पास बहुत सारी स्टेट्स बन रही हैं, हमने स्टेट्स बना के भी दिखाई थी यहाँ पर। टिक टैक टो के अंदर बहुत सारी स्टेट्स बन रही हैं, हमने बना के भी दिखाई थी। उनमें से कुछ स्टेट्स आपकी गोल है, उनमें से कुछ स्टेट्स क्या हैं आपकी गोल स्टेट्स हैं। आप किस तरीके से ट्री के अंदर ट्रेवर्स करते हुए, ट्री का मतलब क्या है कि एक ऑप्शन से मल्टीपल ऑप्शन निकल रहे हैं, फिर उससे मल्टीपल, उससे दो, उससे चार, कैसे आप जाएंगे अपनी गोल स्टेट तक, इसके डिफरेंट सर्चिंग एल्गोरिथम है। लेकिन इससे पहले हमें किसी भी प्रॉब्लम को समझ के उसका स्टेट स्पेस बनाना आना चाहिए। स्टेट स्पेस क्या है, जो पिछली क्लास में हमने टिक टैक टो के लिए डिजाइन करने की कोशिश की थी, कंप्लीट तो हम नहीं कर पाते, लेकिन हमने उसका आइडिया ले लिया था कि किस तरीके से स्टेट स्पेस होता है। मतलब आप जिस स्टेट पे खड़े हुए हैं उससे जितने ऑप्शंस निकल रहे हैं, then उससे मल्टीपल ऑप्शंस, तो पूरा एक ट्री का स्ट्रक्चर बन जाता है। तो इसी तरीके से हम दो तीन एग्जाम्पल देख रहे हैं चैप्टर थ्री स्टार्ट करने से पहले, ताकि हमें आइडिया हो जाए कि किस तरीके से स्टेट स्पेस जनरेट किया जाता है। तो ये देखिए, ये फर्स्ट एग्जाम्पल है, ये कहलाती है two one problem. Two one problem, सुकून से सुनिएगा, एग्जाम्पल मुश्किल नहीं है, लेकिन अगर आप उसको सुकून से क्लियर नहीं सुनेंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी। ये आपके पास स्टार्टिंग स्टेट है। आप ये समझिए कि ये स्टार्टिंग स्टेट इस तरह से है कि ये पांच इंडेक्स हैं। ये पहला इंडेक्स है, दूसरा इंडेक्स है, तीसरे इंडेक्स पे क्वेश्चन मार्क लिखा हुआ है, चौथे पे टू है, पांचवे पे टू है। जिस तरह से आप एक पजल गेम खेलें और उस पजल गेम के अंदर एरे की सूरत में पांच ब्लॉक्स हों, तो ये पांच ब्लॉक्स हैं आपके पास। इसमें से एक ब्लॉक क्या है, खाली है। खाली कौन सा वाला है, जो क्वेश्चन मार्क है वो ब्लैंक है, लेकिन चूंकि हमने उसको रिप्रेजेंट करना है कि भाई ये ब्लैंक है, तो हमने क्वेश्चन मार्क शो किया हुआ है। आपने स्टार्टिंग स्टेट के अंदर ऐसे चेंजेस करने हैं, ऐसे मूव्स परफॉर्म करने हैं कि ये गोल स्टेट मिल जाए। मतलब क्या है कि two two question mark one one आ जाए। स्टार्टिंग में क्या गिवन है, one one question mark two two. अब ये होगा कैसे, इसके लिए हमारे पास कुछ ना कुछ मूव्स होते हैं। तो इन्होंने हमें दो तरह के मूव्स बताए। एक मूव क्या है, स्लाइड। मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि फ़र्ज़ करें आप इस स्टेट पे खड़े हुए हैं, फ़र्ज़ करें आप इस स्टेट पे खड़े हुए हैं, पांच इंडेक्स बना रहा हूँ मैं आपको।
ठीक है, फर्ज करें आप इस स्टेट पे खड़े में और आपने ये वन यहाँ लिखा हुआ है, वन यहाँ लिखा हुआ है, ये क्वेश्चन मार्क है आपके पास, ये टू है और ये भी क्या है, टू। स्लाइड मूव क्या करता है? स्लाइड मूव का मतलब ये होता है कि क्वेश्चन मार्क ब्लैंक है, हमने क्वेश्चन मार्क रिप्रेजेंट इसलिए किया हुआ है ताकि हमें पता चल जाए कि ये ब्लैंक जगह है। स्लाइड मूव ये कहता है कि जब भी आप कोई मूव परफॉर्म करेंगे तो जाहिर सी बात है ब्लैंक के साथ ही करेंगे, खाली जगह के साथ ही करेंगे। स्लाइड मूव ये कहता है कि क्वेश्चन मार्क अपने बराबर वालों के साथ अपनी जगह चेंज कर सकता है। मतलब क्या है, जैसे ही ये मूव मैं अगर परफॉर्म करूंगा तो क्वेश्चन मार्क इधर आ जाएगा और वन का आ जाएगा, इधर आ जाएगा। इसी तरीके से ये क्वेश्चन मार्क टू के साथ भी अपनी जगह चेंज कर सकता है, ये क्वेश्चन मार्क टू के साथ भी अपनी जगह चेंज कर सकता है। ये कहलाएगा स्लाइड मूव। जरूरी है क्वेश्चन मार्क सेंटर में लिखा हुआ हो सकता है क्वेश्चन मार्क यहाँ पर हो और वन यहाँ पर हो, तो अब ये क्वेश्चन मार्क इसके साथ भी अपनी पोजीशन चेंज कर सकता है और इसके बाद भी अपनी पोजीशन चेंज कर सकता है। ये कहलाता है स्लाइड मूव। क्या कहलाता है? स्लाइड मूव। सबकी समझ में आ गया स्लाइड मूव? स्लाइड मूव सबकी समझ में आ गया, ठीक है ना। अब एक और मूव है, ये जो लिखा हुआ है इसको इग्नोर कर दें अभी, ये जो लिखा हुआ है, ठीक है, ये मैं अभी आपको समझाऊंगा। एक और मूव है, वो क्या कहलाता है? हॉप। हॉप कह लें या जंप कह लें, वो मूव क्या है वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। देखें ये लिखा हुआ है, ये है। आप हॉप मूव क्या है कि डेफिनेटली जब भी आप किसी चीज को रिप्लेस करते हैं तो एक जगह को खाली होना चाहिए, खाली वाली जगह होगी जब भी तो कोई चीज आएगी। तो देखें हॉप मूव क्या है कि ये क्वेश्चन मार्क अपने से एक छोड़ के भी अपनी पोजीशन चेंज कर सकता है। क्वेश्चन मार्क अपने बराबर में एक बंदे को छोड़ के एक, ना ज्यादा ना कम, एक बंदे को छोड़ के अपनी जगह चेंज कर सकता है। मतलब एक क्वेश्चन मार्क वन से अपनी जगह चेंज कर सकता है और टू से भी कर सकता है। ये क्वेश्चन मार्क वन से भी अपनी जगह चेंज कर सकता है और टू से भी। तो अगर मैं इसके बाद हॉप करूंगा तो वन यहाँ आ जाएगा, क्वेश्चन मार्क यहाँ आ जाएगा। अगर इस टू के साथ करूंगा तो टू यहाँ आ जाएगा, क्वेश्चन मार्क यहाँ आ जाएगा। क्लियर हो रही है बात? ये कहलाता है हॉप। एक दफा और समझा देता हूँ। फर्ज करें ये लिखा हुआ है, फर्ज करें आपके पास ये स्टेट है, किसी तरीके से आपको ये मिली है, तो इसमें जो हॉप ऑपरेशन होगा वो किसके बाद होगा? सिर्फ वन के साथ पॉसिबल है, क्योंकि एक छोड़ के हो सकता है। देखें इसके बराबर में एक छोड़ के ये है, इसके एक बराबर छोड़ कोई भी नहीं है, तो सिर्फ हॉप ऑपरेशन किसके बाद हो सकता है? वन के बाद। जरूरी नहीं है दोनों तरफ हो रहा हो। और इसमें स्लाइड किसके बाद हो सकता है? इस टू के साथ और इस टू के साथ। जी ये देखें स्लाइड इसके साथ हो सकता है। अब ये दोनों ऑपरेशन आपकी समझ में आ गए कि स्लाइड और हॉप क्या है। बस ये कुछ कंडीशंस लगा दी हैं इन्होंने।
कंडीशंस का मतलब क्या होता है? कंडीशंस का मतलब ये होता है कि आप वो काम कर सकते हैं, लेकिन अगर एक पर्टिकुलर कंडीशन मैच हो रही हो तो उस कंडीशन के अंदर आप वो काम नहीं कर सकते। मतलब क्या है कि जैसे फर्ज करें मंडे की सुबह मैंने, मंडे की सुबह मैं कोई कोई सा भी कोर्स पढ़ा सकता हूँ। मंडे की सुबह जब मेरा टाइम टेबल डिसाइड हो रहा होता है, बल्कि आपकी बात कर लेते हैं, मंडे की सुबह आप कोई सा भी कोर्स पढ़ सकते हैं जो आपको ऑफर हो रहा है, लेकिन जैसे ही आपने एआई ले लिया, अब मंडे की सुबह आप कुछ और नहीं पढ़ सकते। पहले आप मंडे की सुबह में एनपीपी पढ़ सकते थे, एआई भी पढ़ सकते थे, ओआर भी पढ़ सकते थे, व्हाटएवर, एससीआई भी पढ़ सकते थे, लेकिन जैसे ही आपने एआई ले लिया, अब मंडे की सुबह पे आपके पास वो तीन ऑप्शन खत्म होगा। इसका मतलब ये नहीं है कि आप पढ़ नहीं सकते, उस वक्त नहीं पढ़ सकते। क्लियर हो रही है बात? तो यहाँ पर भी यही लॉजिक है कि आप स्लाइड और हॉप ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं, लेकिन क्या कंडीशन है जिसमें नहीं कर सकते? आप स्लाइड ऑपरेशन जब भी परफॉर्म करेंगे या हॉप ऑपरेशन जब भी परफॉर्म करेंगे, अगर वन राइट पे जा रहा है आपके हॉप या स्लाइड ऑपरेशन के रिजल्ट के तौर पे वन राइट पे जा रहा है तो सही है, अगर वन लेफ्ट पे जा रहा है तो आपको अलाउ नहीं है। आपके स्लाइड और हॉप ऑपरेशन में से कोई भी एक ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे होंगे आप, उस कोई भी एक ऑपरेशन परफॉर्म करने के रिजल्ट के तौर पे अगर वन राइट पे जा रहा है तो सही है, लेकिन अगर वन लेफ्ट पे जा रहा है तो आपको यह अलाउ नहीं है। मैं आपको मिसाल देता हूँ, ये देखें, अगर मैं इस वाली स्टेट पे हॉप ऑपरेशन परफॉर्म करूं तो वन कहाँ चले जाएगा, राइट पे लेफ्ट पे? सब बोलने राइट पे चले जाएगा, तो इसका मतलब है ये अलाउ है। इसका मतलब है ये क्या है, अलाउ है। फर्ज करें ये होता, ये क्वेश्चन मार्क यहाँ होता और यहाँ क्या होता, वन। अब ये अलाउ नहीं है क्योंकि वन कहाँ जा रहा होता, वन कहाँ जा रहा होता, लेफ्ट पे जा रहा होता, इसलिए ये अलाउ नहीं होता। Is it clear? And same goes for two. Two हमेशा कहाँ जाना चाहिए, लेफ्ट पे। तो अगर फर्ज करें यही जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले लिखा हुआ था, ये जो थोड़ी देर पहले लिखा हुआ था, ये ये दो स्लाइड ऑपरेशन है टू के साथ, इस वाले में टू कहाँ जा रहा है, लेफ्ट पे राइट पे। अगर मैं ये वाला ऑपरेशन परफॉर्म करूंगा टू कहाँ चले जाएगा, राइट पे, तो ये अलाउ नहीं है। और अगर इस वाले में टू को मैं ऑपरेशन परफॉर्म करूंगा तो टू कहाँ चले जाएगा, लेफ्ट पर, तो ये अलाउ है। ये चार चीजें आपकी समझ में आ गई। हर स्टेप में एक ऑपरेशन परफॉर्म करना है। आपके पास इनिशियल स्टेट ये है जिसे आप स्टार्टिंग स्टेट कहते हैं जी, स्लाइड और हॉप दोनों के लिए सेम रूल है। स्टार्टिंग स्टेट है और गोल स्टेट है ये। आपने इस स्टार्टिंग स्टेट में डिफरेंट ऑप्शंस परफॉर्म करने हैं एक एक करके, हर स्टेट में एक एक करके ऑपरेशन परफॉर्म करना है और आपने गोल स्टेट बनानी है। आपने अपनी कॉपी लेनी है एक और पेंसिल लेनी है, आपने सॉल्व करके मुझे बताना है अभी पांच मिनट के अंदर कि आपको कितने स्टेप लग रहे हैं स्टार्टिंग से गोल स्टेट में जाने के। ये क्विज नहीं है, किसी के पास भी इन चारों ऑप्शंस के अलावा कोई पांचवा ऑप्शन मौजूद नहीं था। तो अब हम बात कर लेते हैं कि भाई क्या करना चाहिए। तो देखिए इस तरह की प्रॉब्लम सॉल्व कैसे होती है। स्टार्टिंग स्टेट पे खड़े में ये ये हमारी गोल रूट हो गई, हमें स्टार्टिंग स्टेट गिवन है। जरूरी नहीं है ये कोई भी हमारी स्टार्टिंग स्टेट हो सकती है। एआई की सर्चिंग प्रॉब्लम में हमारी स्टार्टिंग स्टेट कोई भी हो सकती है। हो सकता है मैं यहाँ से स्टार्ट करवा देता, हो सकता है मैं यहाँ से स्टार्ट कर देता। मतलब जब आप कीट जा रहे होते हैं मेन कैंपस तो हमेशा अपने घर से थोड़ी जाते हैं, कभी कहीं से जाएंगे, कभी कहीं से जाएंगे, North Campus जा रहे हैं, कभी कहीं से जाएंगे, कभी कहीं से। तो इसका मतलब आपकी स्टार्टिंग स्टेट चेंज हो सकती है और आपकी गोल स्टेट भी चेंज हो सकती है। गूगल मैप पे आप हमेशा एक जगह पे दूसरी जगह रास्ता थोड़ी ढूंढते हैं, कभी आप कहीं से कहीं जा रहे होते हैं, कभी आप कहीं से। तो इसका मतलब स्टार्टिंग स्टेट और गोल स्टेट आपकी कुछ भी हो सकती है। हमेशा आप कराची के एक कोने से दूसरे कोने पे नहीं जा रहे होते, कभी आप मलीर से गुलशन जा रहे होते हैं, कभी आप गुलशन से बहादुराबाद जा रहे होते हैं, कभी कहीं जा रहे होते हैं। तो आपकी स्टार्टिंग और गोल स्टेट क्या होती रहती है, चेंज होती रहती है। तो ये जरूरी नहीं है कि हमेशा स्टार्टिंग स्टेट हम ये सपोज करें। खैर ये चार ऑप्शन है। ये हॉप है, हॉप परफॉर्म किया, वन इधर चला गया और क्वेश्चन मार्क इधर आ गया। ये ऑपरेशन है जिसमें हमने टू को हॉप कर दिया, टू इधर चला गया और क्वेश्चन मार्क इधर आ गया। ये दो ऑपरेशन है जिसमें हमने स्लाइड किया। तो ये देखें इसमें वन से स्लाइड किया, इसमें टू से स्लाइड किया। अब अगर हम इन चार ऑपरेशंस की बात करें तो अगर किसी ने ये ऑपरेशन चूज किया है, अगर किसी ने ये ऑपरेशन चूज किया है तो यहाँ पर हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इसके बाद उसके पास कोई ऑप्शन बचा नहीं बचा। इसके बाद उसके पास कोई उस बंदे के पास कोई ऑप्शन बचा नहीं बचा। ये देखिएगा, अब अगर मैं इस जगह पे खड़ा हूँ, मैं आपसे पूछूं कितने पॉसिबल ऑपरेशन है, तो आप बोलेंगे सर देखें दो ही ऑपरेशन दिख रहे हैं, या तो वन को स्लाइड करवा लें या इस वन से क्या करवा लें, हॉप करवा लें, ऐसा ही है। लेकिन इन दोनों ऑपरेशंस के तौर पर वन का चले जाएगा, वन का चले जाएगा, लेफ्ट पर चले जाएगा और वो स्टक हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने इसको क्या कर दिया कि भाई ये तो फर्दर कंटिन्यू नहीं हो रहा है। इसका मतलब है किसी ने अगर स्टार्टिंग में ये ऑपरेशन परफॉर्म किया था तो वो तो स्टक कर गया। Is it clear? जी जी ऐसे ही होगा। इसी तरीके से यहाँ बात कर लें कि अगर टू को आपने यहाँ पर ऑपरेशन की बात करें तो टू यहाँ पर स्लाइड हो सकता है और टू क्या हो सकता है, हॉप हो सकता है। दोनों केसेस में टू कहाँ चले जाएगा, दोनों केसेस में टू चले जाएगा राइट पे, जो कि अलाउ, दोनों केसेस में टू का चले जाएगा राइट पे और जो कि अलाउ नहीं है। इसका मतलब है ये दोनों स्टेट तो फर्दर कंटिन्यू नहीं होंगी। ये वो दो ऑप्शन हैं जिनकी गलियां बंद हैं आगे, ये वो दो ऑप्शन हैं जिनकी गलियां बंद हैं, ये वो ऑप्शन हैं जो आगे पानी आ गया, आप जा ही नहीं सकते गाड़ी लेके, समझ रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, अब इधर आ जाएं। इसके पास कितने ऑप्शन हैं, इसके पास ये है कि ये वन को इधर करवा दे, वन को इधर करवा दे और टू से क्या करवा दे, हॉप करवा दे। तो देखें इन तीन में से एक ऑप्शन इलीगल है। इन तीन में से बताया तो ये ये क्या लिखा हुआ है, स्लाइड ही तो किया है। टू इधर चला गया, क्वेश्चन मार्क इधर चला गया, ये स्लाइड है, हुआ हुआ तो है।
टू इधर चला गया, क्वेश्चन मार्क इधर चला गया, स्लाइड है। हॉप क्या है, एक छोड़ के आप पोजीशन चेंज कर सकते हैं। देखें टू और क्वेश्चन मार्क की पोजीशन आपने चेंज कर दी। अब इन तीन में से ना एक ऑपरेशन क्या इनवैलिड है, वो कौन सा वाला है कि अगर मैं इस वन को, ये वाला, ये नीचे वाला वन को क्वेश्चन मार्क के साथ ऑपरेशन परफॉर्म करूं तो वन का चले जाएगा लेफ्ट पर, तो ये तो अलाउ नहीं है, ये वाला तो अलाउ ही नहीं है ये। अब ये दो ऑपरेशन है, ये दोनों ऑपरेशन हम परफॉर्म कर लेते हैं। ये देखिएगा, ये दो ऑपरेशन हमने परफॉर्म कर लिए, इधर भी कर दिए उधर भी कर दिए, तो टोटल इससे भी दो चाइल्ड आ गए, इससे भी दो चाइल्ड आ गए। एंड फर्दर हम हर स्टेप, ये देखिए ये खत्म हो जाएगा, इसके पास कोई ऑप्शन नहीं है, इसके पास कोई ऑप्शन नहीं है, इन दोनों को फर्दर कंटिन्यू करेंगे। तो ये कोई मुश्किल बात नहीं है, जब आप इसको देखेंगे बाद में तो आपको क्लियर हो जाएगा। ये हम स्टेप परफॉर्म करते रहेंगे। देखें, ये देख रहे हैं, जितनी पॉसिबिलिटीज है उन सबको बनाते रहेंगे हम। और एक वक्त आएगा कि अगर गोल स्टेट एग्जिस्ट करती होगी तो हम गोल स्टेट तक पहुंच जाएंगे। एक वक्त आएगा कि गोल स्टेट अगर एग्जिस्ट करती होगी तो गोल स्टेट तक पहुंच जाएंगे। देखें अगर हम रास्ते की बात करें तो ये रास्ता है, ये रास्ता है गोल तक जाने का, एक रास्ता ये है और एक रास्ता क्या है, ये है। तो ये दो रास्ते हैं गोल स्टेट तक जाने के। अब चैप्टर थ्री में क्या होता है वो एक्सप्लेन करते हैं, ये कोई मुश्किल बात नहीं है जो आपकी स्क्रीन पे। चैप्टर थ्री में क्या होता है, चैप्टर थ्री में होता है कि आपको एक इनिशियल स्टेट दी जाती है और एक गोल स्टेट दी जाती है, और आपसे कहा जाता है सर्चिंग एल्गोरिथम यूज करके आप हमें पाथ फाइंड आउट करके दे दो। डिफरेंट सर्चिंग एल्गोरिथम यूज करके आप हमें पाथ फाइंड करके दे दो। तो डिफरेंट जो सर्चिंग एल्गोरिथम है जिनको हम यूज करके पाथ फाइंड करते हैं वो अलग अलग तरीकों से काम करते हैं। इसकी मिसाल क्या है, आप मार्केट में गए, आपको फर्ज करें सब्जी लेनी है। अब एक एल्गोरिथम है वो कहता है भाई मैं तो लाइन से सारी दुकानों से पूछते हुए जाऊंगा कि बताओ भाई तुम्हारे पास सब्जी है या नहीं। हालांकि शुरू में दुकानें किस चीज़ की हैं, फर्ज करो शुरू में दुकानें गोश्त मिलता है वहां पर, सब्जी नहीं मिलती, फ्रूट मिलते हैं, लेकिन वो फिर भी ना फ्रूट की दुकान पे पूछते हुए जा रहा है भाई तुम्हारे पास सब्जी है। एल्गोरिथम की लॉजिक ही यही है, चाहे सब्जी आगे मिलती हो लेकिन उसकी मजबूरी है कि वो लाइन से सबसे पूछते हुए जा रहा है। समझ में आ रही है बात? ये एल्गोरिथम की लॉजिक बता रहा हूं मैं, मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा सारे एल्गोरिथम। इसी तरीके से एक एल्गोरिथम की लॉजिक, इसी तरह से एक एल्गोरिथम की लॉजिक क्या है, एक एल्गोरिथम की लॉजिक ये है कि वो ये कहता है कि आपने जो है <clears throat> आपने मेरे हिसाब से काम करना है। वो क्या कहेगा, वो कहेगा सर आप सबसे पहले लेफ्ट पे जाइए, फिर राइट पे जाइए, फिर लेफ्ट से लेफ्ट पे जाइए, फिर लेफ्ट से राइट पे जाइए। मतलब हर एल्गोरिथम अपने हिसाब से ना सर्चिंग कर रहा है। तो ये आपके हाथ में नहीं है, आपकी चॉइस क्या है कि आप डिफरेंट एल्गोरिथम्स लगाएं और उनको समझें। तो हमें चैप्टर थ्री के अंदर ना यही समझना है कि डिफरेंट सर्चिंग एल्गोरिथम डिफरेंट तरीके से कैसे सर्च करते हैं, और अगर सब लोग सर्च कर लेते हैं तो हमारे पास इनको अलग-अलग पढ़ने की क्या ज़रूरत है। अगर सारे एक ही काम कर लेते हैं या काम नहीं करते हैं तो chapter three is all about searching. In fact chapter four and chapter five का कुछ हिस्सा भी सर्चिंग का ही है। पॉइंट समझ में आ रहा है कि हम क्या चीज़ पिक करने की कोशिश करेंगे यहाँ पर?
जी पॉइंट समझ में आ रहा है?